नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे YouTube channel में स्वागत है। दोस्तों, सबसे पहले तो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में जो घंटी का बटन दिख रहा है उस पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, जिससे मेरे चैनल से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट आपको प्राप्त होती रहे। और video को लाइक नहीं किया तो video को लाइक कर लें, दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें और कमेंट करके अपने विचार जरूर दें कि आपको video कैसी लगी। इस video में मैं आपको उन प्रश्नों के बारे में बताऊंगा जो परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। ये प्रश्न परीक्षाओं में बार-बार पूछे जाते हैं, तो आप इन प्रश्नों को एक बार अच्छे से याद कर लीजिए, रट लीजिए, ताकि आप परीक्षाओं में पूरे में से पूरे मार्क्स प्राप्त कर सकें और परीक्षा पास कर सकें। ज़्यादा से ज़्यादा लाभ लेने के लिए video को शुरू से लेके अंत तक पूरा देखें। तो चलिए प्रश्न पर चलते हैं। पहला प्रश्न है, यूरेनस के कितने उपग्रह हैं? पहला ऑप्शन है 25, दूसरा ऑप्शन है 20, तीसरा ऑप्शन है 27, चौथा ऑप्शन है 15। इसका तीसरा ऑप्शन 27 सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, सौर मंडल का बृहत्तम ग्रह कौन है? पहला ऑप्शन है पृथ्वी, दूसरा ऑप्शन है शनि, तीसरा ऑप्शन है नेपट्यून, चौथा ऑप्शन है यूरेनस। इसका तीसरा ऑप्शन नेपच्यून सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, कौन सा खगोलीय पिंड रात की रानी कहलाता है? पहला ऑप्शन है बृहस्पति, दूसरा ऑप्शन है प्लेटो, तीसरा ऑप्शन है चंद्रमा, चौथा ऑप्शन है मंगल। इसका तीसरा ऑप्शन चंद्रमा सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, शांत समुद्र और तूफानों का महासागर निम्न में से कहा जाता कहाँ स्थित है? पहला ऑप्शन है चंद्रमा, दूसरा ऑप्शन है शनि, तीसरा ऑप्शन है बृहस्पति, चौथा ऑप्शन है वरुण। इसका पहला ऑप्शन चंद्रमा सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी कहाँ पर है? पहला प्रश्न ऑप्शन है पृथ्वी, दूसरा ऑप्शन है चंद्रमा, तीसरा ऑप्शन है जुपिटर, चौथा ऑप्शन है सूर्य। इसका दूसरा ऑप्शन चंद्रमा सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, कौन सा ग्रह हरे प्रकाश को उत्सर्जित करता है? पहला ऑप्शन है चंद्रमा, दूसरा ऑप्शन है वरुण, तीसरा ऑप्शन है बृहस्पति, चौथा ऑप्शन है शनि। इसका दूसरा ऑप्शन वरुण सही उत्तर है। अगला प्रश्न, सॉरी, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से ग्रह के सर्वाधिक प्राकृतिक उपग्रह अथवा चंद्र है? पहला ऑप्शन है बृहस्पति, दूसरा ऑप्शन है शनि, तीसरा ऑप्शन है मंगल, चौथा ऑप्शन है शुक्र। इसका दूसरा ऑप्शन शनि सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, दक्षिणी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन होता है। पहला ऑप्शन है 22 मार्च, दूसरा ऑप्शन है 22 दिसंबर, तीसरा ऑप्शन है 22 सितंबर, तीसरा ऑप्शन है, सॉरी, चौथा ऑप्शन है 22 जून। इसका दूसरा ऑप्शन 22 दिसंबर सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, पृथ्वी की जुड़वा बहन कहे जाने वाले ग्रह का नाम है। पहला ऑप्शन है शनि, दूसरा ऑप्शन है मंगल, तीसरा ऑप्शन है शुक्र, चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। इसका तीसरा ऑप्शन शुक्र सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, पृथ्वी के केंद्र में पाया जाने वाला चुंबकीय पदार्थ है। पहला ऑप्शन है ग्रेनाइट, दूसरा ऑप्शन है डायोराइट, तीसरा ऑप्शन है निकेल, चौथा ऑप्शन है बेसाल्ट। इसका तीसरा ऑप्शन निकेल सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, वह काल्पनिक रेखा जो पृथ्वी को दो भागों में बांटती है क्या कहलाती है? पहला ऑप्शन है भूमध्य रेखा, दूसरा ऑप्शन है मकर रेखा, तीसरा ऑप्शन है कर्क रेखा, चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। इसका पहला ऑप्शन है भूमध्य रेखा सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी निम्न में से किस नाम से जानी जाती है? पहला ऑप्शन है गोरे, दूसरा ऑप्शन है समय पेटी, तीसरा ऑप्शन है बेल्ट, चौथा ऑप्शन है काले। इसका पहला ऑप्शन गोरे सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, वह अक्षांश रेखा जिस पर सदैव दिन व रात की अवधि समान रहती है। पहला ऑप्शन है भूमध्य रेखा, दूसरा ऑप्शन है कर्क रेखा, तीसरा ऑप्शन है मकर रेखा, चौथा ऑप्शन है हीज रेखा। इसका पहला ऑप्शन भूमध्य रेखा सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, पृथ्वी के उत्तरी ध्रुव एवं दक्षिणी ध्रुव को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती है? पहला ऑप्शन है अक्षांश रेखा, दूसरा ऑप्शन है अंतर्राष्ट्रीय रेखा, तीसरा ऑप्शन है मिलन रेखा, चौथा ऑप्शन है देशांतर रेखा। इसका चौथा ऑप्शन देशांतर रेखा सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस स्थान का प्रामाणिक समय एवं स्थानीय समय में कितना का अंतर है? पहला ऑप्शन है नई दिल्ली, दूसरा ऑप्शन है रांची, तीसरा ऑप्शन है अहमदाबाद, चौथा ऑप्शन है नैनी। इसका चौथा ऑप्शन नैनी सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे प्राथमिक चट्टानों की श्रेणी में रखा जाता है? पहला ऑप्शन है आग्नेय चट्टानें, दूसरा ऑप्शन है रूपांतरित चट्टानें, तीसरा ऑप्शन है अवसादी चट्टानें, चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। इसका पहला ऑप्शन आग्नेय चट्टानें सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, पृथ्वी के द्रव पदार्थों के घनीभूत को हो जाने से बनी चट्टानों को कहते हैं। पहला ऑप्शन है अवसादी, दूसरा ऑप्शन है आग्नेय, तीसरा ऑप्शन है रूपांतरित, चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। इसका दूसरा ऑप्शन आग्नेय सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, जो पठार चारों ओर से पर्वतमालाओं द्वारा घिरे होते हैं क्या कहलाते हैं? पहला ऑप्शन है गिरिपद पठार, दूसरा ऑप्शन है वायव्य पठार, तीसरा ऑप्शन है अंतरा पर्वतीय पठार, चौथा ऑप्शन है तटीय पठार। इसका तीसरा ऑप्शन अंतरा पर्वतीय पठार सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, धरातल के सर्वाधिक भाग पर निम्नलिखित में से किस चट्टान का विस्तार पाया जाता है? पहला ऑप्शन है कायांतरित चट्टान, दूसरा ऑप्शन है आग्नेय चट्टानें, तीसरा ऑप्शन है अवसादी चट्टानें, चौथा ऑप्शन है रूपांतरित चट्टानें। इसका तीसरा ऑप्शन अवसादी चट्टानें सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, पेट्रोलियम किन चट्टानों में पाया जाता है? पहला ऑप्शन है प्राचीन संतरित, दूसरा ऑप्शन है आग्नेय, तीसरा ऑप्शन है नवीन संतरित, चौथा ऑप्शन है परिवर्तित चट्टान। इसका पहला ऑप्शन प्राचीन संतरित चट सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, पेट्रोलियम किन चट्टानों में, सॉरी, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन परतदार चट्टान नहीं है? पहला ऑप्शन है चूना पत्थर, दूसरा ऑप्शन है क्वार्टजाइट, तीसरा ऑप्शन है सेल, चौथा ऑप्शन है बालू का पत्थर। इसका दूसरा ऑप्शन क्वार्टजाइट सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी रूपांतरित चट्टान है? पहला ऑप्शन है नीस, दूसरा ऑप्शन है चूना पत्थर, तीसरा ऑप्शन है कोयला, चौथा ऑप्शन है ग्रेनाइट। इसका पहला ऑप्शन नीस सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन कायांतरित शैल है? पहला ऑप्शन है स्लेट, दूसरा ऑप्शन है क्वार्टजाइट, तीसरा ऑप्शन है ग्रेनाइट, चौथा ऑप्शन है संगमरमर। इसका चौथा ऑप्शन संगमरमर सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, अंतःसागरीय भूकंपों द्वारा उत्पन्न समुद्री लहरों को क्या कहते हैं? पहला ऑप्शन है सर्क, दूसरा ऑप्शन है केम, तीसरा ऑप्शन है स्केल, चौथा ऑप्शन है सुनानी। इसका चौथा ऑप्शन सुनानी सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, सुनानी किस भाषा का शब्द है? पहला ऑप्शन है जर्मन, दूसरा ऑप्शन है चीनी, तीसरा ऑप्शन है जापानी, चौथा ऑप्शन है पुर्तगाली। इसका तीसरा ऑप्शन जापानी सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, एल मिस्ट्री ज्वालामुखी किस देश में है? पहला ऑप्शन है चिली, दूसरा ऑप्शन है कोलंबिया, तीसरा ऑप्शन है इटली, चौथा ऑप्शन है पेरू। इसका चौथा ऑप्शन पेरू सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, विश्व के विशाल वलीय पर्वतों की रचना आज से लगभग कितने मिलियन वर्ष पूर्व हुई थी? पहला ऑप्शन है 400, दूसरा ऑप्शन है 30, तीसरा ऑप्शन है 320, चौथा ऑप्शन है 200। इसका दूसरा ऑप्शन 30 सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, पोटवार पठार निम्न में किस देश में स्थित है? पहला ऑप्शन है पा-, पाकिस्तान, दूसरा ऑप्शन है वियतनाम, तीसरा ऑप्शन है म्यांमार, चौथा ऑप्शन है भूटान। इसका पहला ऑप्शन पाकिस्तान सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन ठंडी स्थानीय पवन नहीं है? पहला ऑप्शन है खमसीन, दूसरा ऑप्शन है सिरोको, तीसरा ऑप्शन है हरमदन टन, चौथा ऑप्शन है फ्राइजेम। इसका चौथा ऑप्शन फ्राइजेम सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, विश्व में महाद्वीपों की कुल संख्या कितनी है? पहला ऑप्शन है 5, दूसरा ऑप्शन है 7, तीसरा ऑप्शन है 8, चौथा ऑप्शन है 12। इसका दूसरा ऑप्शन 7 सही उत्तर है। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर video पसंद आए तो video को लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।